Hello and welcome to the chemistry class once again. आज हम पढ़ेंगे Carbohydrates में descending the series, जिसका अर्थ ये है कि अगर कोई भी Carbohydrate मॉलिक्यूल हो तो जि, जितने कार्बन उसके अंदर हैं तो descending the series यानी उस में से कुछ कार्बन अगर कम हो जाते हैं कार्बन एटम्स, तो उससे जो हमें नया Carbohydrate मिलेगा तो वो उसमें कम एटम्स होंगे, कम कार्बन एटम्स होंगे और इस प्रक्रिया को कहेंगे descending the series या अवरोहण कार्बन श्रृंखला में Carbohydrate मॉलिक्यूल्स के अंदर। और इसके अंदर हम जो मेथड्स पढ़ेंगे Wohl's degradation, Weerman's method, Ruff method और McDonald's method of descending the series, यानी जो श्रृंखला है उसके कार्बन में कमी के की विधियाँ। सो descending the series में सबसे पहला मेथड जो हम पढ़ रहे हैं वो है वोल्स degradation मेथड, जिसमें हायर एल्डोज से लोअर एल्डोज में किस प्रकार से आता आते हैं ये वो विधि है। इसमें हाइड्रोक्सिल अमीन के साथ एसिटिक एनहाइड्राइड और सिल्वर नाइट्रेट, अमोनियम हाइड्रोक्साइड, इन सब का इस्तेमाल करते हुए हायर एल्डोज से लोअर एल्डोज जिसमें कार्बन संख्या जो है वो कम हो, कम कार्बन एटम्स हो, ऐसे एल्डोज का निर्माण किया जाता है। आइए देखते हैं, this is a higher aldose. Higher aldose में हमने ये एल्डिहाइडिक ग्रुप रखा है और दो सी एच ओ एच ग्रुप को यहाँ दर्शाया गया है या शो किया हुआ है, और जो बाकी जो मॉलिक्यूल है वो नीचे डैश डैश करके इसलिए लिखा गया है क्योंकि उसके अंदर कोई चेंज नहीं आता। तो फर्स्ट रिएक्शन है nucleophilic addition reaction hydroxyl hydroxyl amine के द्वारा। जो कार्बोनाइल कंपाउंड है उसमें ऑक्सीजन क्योंकि आंशिक नेगेटिव चार्ज लिए हुए होता है, क्योंकि पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स वो अपनी ओर खींचता है, तो यहाँ पर ऑक्सीजन के ऊपर हो गया प्लस चार्ज और जो कार्बन है उसके ऊपर माइनस चार्ज होता है, जिसकी वजह से कार्बन पर जो है N H O H hydroxyl amine का जुड़ जाता है, जैसे यहाँ आप देख सक रहे हैं। और जो ऑक्सीजन है उसके ऊपर जो ये हाइड्रोजन है वो जुड़ जाता है, तो ओ एच यहाँ पर जुड़ गया, जैसा कि आपने देखा। अब इसमें से जो बैलून बनाया गया है यहाँ डॉटेड लाइन से, उसमें वो दिखा रहा है कि यहाँ से वाटर मॉलिक्यूल या डिहाइड्रेशन हुआ, जिसकी वजह से ऑक्साइम फॉर्मेशन हुआ, जैसे C H double bond N O H. So ये फॉर्मेशन ऑक्साइम का होता है। और फर्दर इसमें एसिटिक एनहाइड्राइड की वजह से जो है ये सारे जो ओ एच ग्रुप हैं Carbohydrate के जो अल्कोहलिक ग्रुप हैं उनका एसिटाइलेशन हो जाता है, और साथ ही साथ यहाँ से डिहाइड्रेशन या वाटर मॉलिक्यूल निकलता है और ये C triple bond N sign जो नाइट्राइल में वो चेंज हो जाता है। सिल्वर नाइट्रेट और अमोनियम हाइड्रोक्साइड की उपस्थिति में जो है ये ओ ए सी जो एसिटाइल ग्रुप्स हैं वो सारे के सारे सब जो है हाइड्रोलाइज होकर ओ एच में परिवर्तित हो जाते हैं, और साथ ही साथ यहाँ से जो एच सी एन का मॉलिक्यूल इसमें से निकल जाता है। एच सी एन मॉलिक्यूल के यहाँ से इस मॉलिक्यूल में इस प्रकार से निकलते हैं जो कि इस बबल के द्वारा दिखाया गया है। इसके निकलते ही आप देखें कि एक कार्बन एटम जो कि सबसे, जो कि इस एल्डिहाइडिक कार्बन से हमें प्राप्त हुआ था, ये जो सी है ये इससे प्राप्त हुआ था, तो एक कार्बन की यहाँ पर कमी हो जाती है जो एच सी एन के रूप में इस मॉलिक्यूल से निकल गया। और जो साथ ही साथ हमको ये जो सी एच ओ एच था वो एल्डिहाइडिक कार्बन में चेंज हो गया और जिसकी वजह से हायर एल्डोज से हमें लोअर एल्डोज मिला। एल्डिहाइडिक ग्रुप यहाँ पर है, लेकिन ये जो एल्डिहाइडिक ग्रुप है इस वाले कार्बन से जो सेकंड कार्बन है उससे मिला है और ये जो कार्बन था वो एच सी एन के रूप में यहाँ से निकल गया। So this is Wohl's degradation method जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट मेथड है वीरमैन वीरमैन्स मेथड। इसमें हायर एल्डोज से लोअर एल्डोज में जाते हैं और हम देख सकते हैं कि एल्डोहेक्सोज से एल्डोपेंटोज बनता है। तो इसमें भी आप डॉटेड लाइन के द्वारा भी इस रिएक्शन को लिख सकते हैं या पूरे पूरे मॉलिक्यूल को भी लिख सकते हैं। तो जो हम मेथड्स पढ़ रहे हैं degradation के या असेंडिंग के, इससे पहले जो हमने पढ़े थे, इनमें बाकी जो मॉलिक्यूल है उसको आप डैश करके भी लिख सकते हैं, आर लगा के भी लिख सकते हैं या फिर पूरा का पूरा मॉलिक्यूल लिख सकते हैं। पूरा लिखने में टाइम निकलता है, इसलिए डैश डॉटेड लाइन से डैश लाइन से इसको दिखाया जाता है। तो चलिए वुडमैन्स मेथड को हम करते हैं एल्डो हेक्सोज को एग्जाम्पल में लेते हुए। और सबसे पहले इसका ब्रोमीन वाटर ऑक्सीडेशन किया, जिसमें से जो सी एच ओ है वो सी ओ ओ एच में चेंज हो गया। हीट करने पर लैक्टोनाइजेशन हुआ, गामा लैक्टोन बना। This is alpha beta and gamma carbonyl से जो पहला कार्बन होता है वो अल्फा कार्बन कहलाता है और ये गामा कार्बन है। और इन दोनों का आप जानते ही हैं कि सी ओ ओ एच और ओ एच जो है उनके बीच में लैक्टोन रिंग फॉर्मेशन होता है वाटर मॉलिक्यूल के चले जाने के बाद हीट करने के द्वारा, हीट करने से। सो, इस लैक्टोन रिंग का जो है अमोनिया से रिएक्शन करवाया तो आप देख सकते हैं कि जो यहाँ पर जो सबसे ऊपर वाला जो मॉलिक्यूल है, देखिए आप काउंट करके देख सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच एंड सिक्स। सो यहाँ पर one two three four five and ये रहा सिक्स। तो इस तरह से जो है ये फंक्शन जो है C double bond O N C O में चेंज हो गया है और उसका सोडियम हाइपोक्लोराइड के साथ और एन ए एच के साथ रिएक्शन करने पर इस तरह से जो है सोडियम साइनेट निकल के चला जाता है। और आप देख सकते हैं कि एक कार्बन का लॉस हुआ, ये जो कार्बन का लॉस हुआ है वो ये वाला कार्बन है वो ये है, और ये जो कार्बन है वो यहाँ से आया है और ये कार्बन जो है यहाँ से आया था। सो, मतलब ये जो कार्बन है that is ये वाला कार्बन, तो एक कार्बन यहाँ पर ऐसे निकल के चला गया है जिसकी वजह से जो हायर एल्डोज से लोअर एल्डोज या एल्डोहेक्सोज से एल्डोपेंटोज हमें प्राप्त हुआ है। सो ये है descending the series higher to lower aldose. Next method हम पढ़ रहे हैं Ruff's degradation मेथड। इसमें भी हायर एल्डोज से लोअर एल्डोज में आने का ये तरीका होता है या मेथड होता है। Bromine water oxidation, Fenton's reagent etcetera के उपयोग के द्वारा जो है हायर एल्डोज से लोअर एल्डोज तक हम पहुंचते हैं। तो ये हायर एल्डोज लिया, काउंट कर लेते हैं कितने हैं कार्बन इसमें, one two three four five and six, छः कार्बन एटम है और यहाँ जो है एल्डो पेंटोज पर पहुँचते हैं। तो एल्डोहेक्सोज से एल्डोपेंटोज यानी एक कार्बन कम। सबसे पहला जो जो स्टेप है that is oxidation, bromine water oxidation, C H O को C O O H carboxylic group में चेंज करना। उसके बाद जो है इसका कैल्शियम सॉल्ट बन बना रहे हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के द्वारा। आप देख सकते हैं, ये देखिए ट्वाइस यहाँ पर है सी ओ ओ माइनस जो कार्बोक्सिलेट आयन है वो कैल्शियम के साथ सॉल्ट बनाता है। उसके बाद उसका फेंटन्स रिएजेंट के साथ जब ऑक्सीडेशन किया जाता है, फेंटन्स रिएजेंट यानी F E S O four and H two O two hydrogen peroxide, इसके साथ जब ऑक्सीडेशन किया जाता है तो आप देख सकते हैं कि ये जो है इस C double bond C O O C O two का यहाँ पर ये लॉस हुआ और ये सी एच ओ एच जो है वो सी एच ओ में कन्वर्ट हो गया और कार्बन है एक दो तीन चार और ये पाँच, सो पाँच कार्बन एटम और ये वाले कार्बन एटम का लॉस हुआ इस रिएक्शन के द्वारा। तो ये कुछ मेथड्स थे जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट हैं। Ruff's मेथड पूछा जाता है। लास्ट मेथड हम देख रहे हैं मैकडोनल्ड्स degradation मेथड। इसमें भी हायर एल्डोज से लोअर एल्डोज में आते हैं। ये हायर एल्डोज है। देखिए ये एक और तरीका है जिसमें बाकी मॉलिक्यूल को आर से दिखाया गया ताकि बार बार न लिखना पड़े। ये उसमें क्योंकि कोई चेंज नहीं आ रहा है इसलिए उसको एज सच रखा गया है। यहाँ पहले के दो मॉलिक्यूल्स जो एल्डिहाइडिक ग्रुप और सी एच ओ एच है उनको दिखाया गया है और इस तरह से थायोल के साथ जो है एच सी एल के प्रेजेंस में रिएक्शन करवाया गया जिससे कि ये मरकैप्टल हमको प्राप्त हुआ, जो एल्डिहाइड और इस अल्कोहल एल्डिहाइड और इस जो है थायोल के बीच में फंक्शन के बीच में जो रिएक्शन हुआ जिसकी वजह से ये मरकैप्टल हमको प्राप्त हुआ। आप देख सकते हैं कि उसके बाद हमने इसका पर एसिड के साथ रिएक्शन करवाया है। इसमें पर एसिड है क्योंकि C double bond O O O H ये इसके साथ हमने इसका रिएक्शन करवाया जिसकी वजह से यहाँ ऑक्सीडेशन हुआ और पर एसिड यानी ऑक्सीजन और ऑक्सीजन के बीच में सिंगल बॉन्ड और ये सी डबल बॉन्ड ओ, तो ये एक दो और तीन, तीन ऑक्सीजन यहाँ पर इसीलिए दिखाए गए हैं।
तो इसका ऑक्सीडेशन हुआ और ये इस फंक्शन में चेंज हो गया। देखिए SO2 यहाँ पर आ गया है जो कि यहाँ पर ऑक्सीजन यहाँ नहीं था। Then this is disulphone बना है मरकैप्टल से पर पर एसिड के साथ रिएक्शन के द्वारा, जिसका अमोनियम हाइड्रोक्साइड के साथ जब हम रिएक्शन करवाते हैं तो ये मॉलिक्यूल टूट जाता है और यहाँ देख सकते हैं कि ये हिस्सा जो है वो निकल कर यहाँ पर आ गया है और जो बचा है ये सी एच ओ एच वो C H O aldehydic function में कन्वर्ट हो गया है। ये बॉन्ड कार्बन कार्बन बॉन्ड टूट गया है, जिसकी वजह से ये प्रोडक्ट हमको मिला है यहाँ पर और एक कार्बन एटम का लॉस, ये कार्बन एटम जो यहाँ एल्डिहाइडिक कार्बन था वो यहाँ आ गया है और ये जो कार्बन चेन है उसमें एक संख्या में, नंबर में एक कार्बन एटम की यहाँ पर कमी है, जिसकी वजह से ये लोअर एल्डोज है। तो इस तरह से हायर एल्डोज से हमें लोअर एल्डोज मिला by McDonald's degradation method. So so, uh, मुझे उम्मीद है आज जितने भी हमने मेथड्स पढ़े हैं वो आपको समझ में आए होंगे। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये नेम रिएक्शंस के हिसाब से भी ये इंपॉर्टेंट है। असेंडिंग डिसेंडिंग और जो रिएक्शंस हैं सारे इंपॉर्टेंट होते हैं, एग्जामिनेशन से पूछे जाते हैं। uh, फिर भी कोई डाउट हो आपको तो आप uh, मुझे व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। But thank you for being with me.